Hello friends, beauty by Neelam में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं नीलम और आज मैं आपको बताने जा रही हूं कि हम घर में बीबी क्रीम कैसे बनाएं। बीबी क्रीम आप सभी जानते हैं, ये बहुत ही अच्छी क्रीम है और इसको हम डेली यूज़ ले सकते हैं। डेली जैसे हम कॉलेज जाते हैं, ऑफिस जाते हैं तो हमें मेकअप की ज़रूरत पड़ती है और जब हम अगर फाउंडेशन लगाते हैं तो बहुत ज़्यादा ओवर हो जाता है, तो हम डेली में इसको लगा सकते हैं। इसके कोई साइड इफ़ेक्ट भी नहीं है और हम इसको घर में भी बहुत आसानी से बना सकते हैं। जैसा कि आप सभी जानते हैं, अगर आप मार्केट में बीबी क्रीम लेना लेने जाते हैं, जैसे मेरे पास अभी गार्नियर की है, अगर मैं इसको मार्केट से लेने जाती हूँ तो ये मुझे पड़ती है, इसकी M R P one thirty five, you can see. लेकिन हाँ, हम आज इसको घर में बनाएंगे और घर में ही आपके पास बीस से पच्चीस रुपये में आराम से रेडी हो जाएगी और वो भी बिल्कुल ऑर्गेनिक। इसमें इसको लॉन्ग टाइम तक इसकी लाइफ के लिए इसमें प्रिजर्वेटिव डाले जाते हैं, लेकिन हम इसमें बिल्कुल ऑर्गेनिक प्रोडक्ट्स यूज़ करके और बिल्कुल नेचुरल ऑर्गेनिक बीबी क्रीम घर में बनाएंगे, जो कि बहुत इफ़ेक्टिव भी होगी इसको। और इसमें क्या होता है, मोस्टली दो या तीन या चार शेड से ज़्यादा नहीं आते हैं, तो हमें हमारे स्किन टोन के अकॉर्डिंग शेड मिलना भी बहुत मुश्किल होता है। तो हम इसमें बनाएंगे हमारी स्किन के अकॉर्डिंग शेड, ताकि हमको बिल्कुल हमारी स्किन टोन के अकॉर्डिंग शेड मिल सके। तो चलिए शुरू करते हैं हम। तो सबसे पहले मैंने लिया है ये मॉइस्चराइज़र। ये मेरे पास बायोटिक का है, आप कोई भी मॉइस्चराइज़र ले सकती हैं। ये मेरे पास एक हिमालय का है, दोनों में से आप कुछ भी ले सकते हैं। तो मैंने बायोटिक का लिया है, तो मैंने बायोटिक का मॉइस्चराइज़र लिया है, आप कोई भी ले सकती हैं जो आपके पास अवेलेबल है। तो इसका हम वन टेबल स्पून हम बायोटिक का मॉइस्चराइज़र लेंगे। ये मैंने सनस्क्रीन लिया है। तो देखिए फ्रेंड्स, अब ऐसा होता है कि हम जब ऑफिस जाते हैं, हम बहुत जल्दी में होते हैं, तो उस वक्त हमारे पास इतना टाइम नहीं होता है कि हम सनस्क्रीन भी लगाएं, मॉइस्चराइज़र भी लगाएं, फाउंडेशन भी लगाएं, फेस पाउडर भी लगाएं, तो हमको सारी चीज़ें एक जगह मिल जाती है। तो हम लेंगे वन टेबल स्पून सनस्क्रीन। और तो सनस्क्रीन से हमारा इसमें प्रोटेक्शन का काम भी हो जाता है, हमें हमें धूप की किरणों से बचाता है, तो हमें सनस्क्रीन लगाने की भी ज़रूरत नहीं है, इसी में हमें सनस्क्रीन भी मिल जाता है। तो आप देख सकते हैं वन टेबल स्पून मैंने सनस्क्रीन लिया है। हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। उसके बाद हम लेंगे इसमें फाउंडेशन। तो ये मेरे पास फाउंडेशन है, ये मेरे पास सी वी बी का एच डी फाउंडेशन है। आप चाहें तो कोई और भी जो आपके पास अवेलेबल है वो भी ले सकते हैं। ये देखिए, ये वन टेबल स्पून मैं अभी थोड़ी सी बना रही हूँ क्योंकि मेरे पास ये पहले की बनी हुई रखी है। ये मैं सिर्फ आप लोगों के वीडियो वीडियो बनाने के लिए ही बना रही हूँ। ये देखिए, ये मैंने वन टेबल स्पून इसमें फाउंडेशन मिक्स कर लिया है, आप देख सकते हैं।
इसके बाद में अगर किसी की ऑयली स्किन है तो उनको अगर लगता है कि बहुत स्वेटिंग हो रही है तो वो लोग इसमें थोड़ा सा फेस पाउडर मिक्स कर सकते हैं। ये देखिए, ये मैंने बहुत बार बनाई हुई है, आप देख सकते हैं मेरा पाउडर क्या हालत हो रही है इसकी। इसको हम बिल्कुल ऐसे नहीं निकालेंगे, हम थोड़ा सा आ, बिल्कुल फाइन आए इस तरीके से इसको स्लिप करेंगे, एकदम से तोड़ के नहीं डालना है इसको। ये हमने ले लिया थोड़ा सा फेस पाउडर, तो इसको हम अब अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए, ये क्रीम क्या है, ये बहुत अच्छी है मार्केट में, ये बहुत ही एक्सपेंसिव दाम में हमें मिलती है और हम यहाँ पर बिल्कुल थोड़ी सी प्रोडक्ट्स के यूज़ से इसको बहुत आसानी से बहुत अच्छा बना पाते हैं। अब देखिए दोस्तों, अगर ये अगर ये थोड़ी है ना लाइट हो जाती है तो आप इसको डार्क करने के लिए, मतलब आपके टोन के अकॉर्डिंग अगर ये थोड़ी लाइट है तो थोड़ा सा आप इसमें जो बेबी पाउडर आता है वो मिक्स कर सकते हैं। और अभी जैसे ये मेरी स्किन टोन के अकॉर्डिंग लाइट है तो हम इसमें थोड़ा सा कोई भी ब्राउन कलर का आई शेडो मिक्स कर सकते हैं, जैसे कि लाइक this. ये देखिए, ये देखिए, कोई भी लाइट कलर का थोड़ा सा फाउंडेशन हम इसमें मिक्स कर लेंगे, उससे इसका कलर चेंज हो जाएगा। लाइक आप इसमें अगर कॉफ़ी भी ऐड कर सकते हैं अगर आपके पास ब्राउन कलर का आई शेडो नहीं है तो। तो ये बहुत ही अच्छी और बहुत ही कम दाम में हमारे पास बीबी क्रीम बनकर रेडी हो जाएगी। इसको आप बहुत अच्छे से मिक्स कर लेंगे और उसके बाद में आप हम इसको अप्लाई भी करके दिखाएंगे। ये देखिए, ये बीबी क्रीम जो होती है बहुत अच्छी कवरेज नहीं देती है, लेकिन आपके डेली यूज़ में ये बहुत अच्छी है। आ, अगर हम मेकअप करते हैं, फाउंडेशन लगाते हैं तो बहुत ज़्यादा ओवर लगता है डे में, तो डे के अकॉर्डिंग ये एक बहुत ही अच्छी क्रीम है। ये देखिए, ये देखिए फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं ये मैंने लगाया है अपने हाथों में, आपको साफ दिख रहा होगा। ये देखिए आप मेरे दोनों हाथों में फ़र्क देख सकते हैं आप, कितना अच्छा इसका ग्लॉसी इसकी फिनिश आई है। अगर आपकी ऑयली स्किन है तो आप इसमें कॉम्पैक्ट और मिक्स कर सकती हैं। वैसे सर्दियों में अगर आप इसमें ऊपर से कॉम्पैक्ट नहीं लगाएंगी तो भी चलेगा, लेकिन जब अगर गर्मियों में आप ये वाली बीबी क्रीम यूज़ करते हैं तो आप इसमें थोड़ा सा इसके ऊपर जब आप ये लगाएं इसके बाद में थोड़ा सा कॉम्पैक्ट का टच दे सकते हैं। तो उससे किसी को स्वेटिंग ज़्यादा होती है, किसी की ऑयली स्किन है तो उनको चिपचिपा या कुछ पसीना आना ये सब फील नहीं होगा, थोड़ा सा स्टे करेगा। और अगर ड्राई स्किन है तो आप कॉम्पैक्ट को अवॉइड कर सकते हैं, आप इसमें मॉइस्चराइज़र की क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं, आप अपने अकॉर्डिंग इसमें ये वाली क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं। और अपने कलर बनाने के लिए आप इसमें ब्राउन, कोई भी ब्राउन कलर ले लीजिए। और अगर आपका लाइट शेड कर देना है आपको तो कोई भी आप टैल्कम पाउडर इसमें मिक्स कर सकते हैं। बस इसको मिक्स अच्छे से करना है। अगर आपकी ऑयली स्किन है तो आप अगर मॉइस्चराइज़र कम ऐड करना चाहती है तो आप थोड़ा सा रोज़ वाटर इसमें ऐड कर सकते हैं। तो आशा करती हूँ कि आपको समझ आया होगा। अगर कुछ आपको नहीं समझ आया तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं आपके जवाब देने की कोशिश करूँगी। और प्लीज़ अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।